हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? तो my self Renu Gehlot और हम लोग बात कर रहे थे क्लास 11th की बायोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर, ठीक है? तो वो चैप्टर हमने स्टार्ट कर दिया था और उसमें हम लोगों ने क्या बात कर ली थी, उस चैप्टर के अंदर हमने थोड़ी बहुत उसकी स्टार्टिंग कर ली थी। आज हम पढ़ने वाले हैं उस चैप्टर का थर्ड लेक्चर, ठीक है? मतलब दो लेक्चर हो चुके हैं पहले, ठीक है? तो आज हम लोग बात करने वाले हैं जो हमने चैप्टर स्टार्ट किया था क्लास 11th की बायोलॉजी का, हमने फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था जिसका नाम था पाचन और अवशोषण, ठीक है? तो वो चैप्टर हमने स्टार्ट किया था। तो फिर उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि हम लोगों ने पढ़ा, बताया था कि मैंने आपको कि इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, इस चैप्टर में ओनली ऑन हमें किसके बारे में पढ़ना है, वन पाचन के बारे में और दूसरा अवशोषण के बारे में, ठीक है? यही बताया था मैंने कि इस चैप्टर में हमें सिर्फ पाचन, पाचन के बारे में पढ़ना है और अवशोषण के बारे में पढ़ना है। तो हम लोगों ने पाचन स्टार्ट कर दिया था, ठीक है, क्लियर है? फिर मैंने आपको बताया था कि पाचन जो होता है दो भागों, मतलब पाचन जो होता है कहाँ पर होता है, पाचन तंत्र में, और जो पाचन तंत्र होता है वह दो चीज़ों से मिलकर बना हुआ होता है, किससे, आहार नाल से और सहायक ग्रंथियों से। तो जो हमारा पाचन तंत्र है वो किससे मिलकर बना हुआ होता है, आहार नाल और सहायक ग्रंथियों से। तो फिर मैंने आपको बताया था सहायक ग्रंथियों के नाम बताए थे और आहार नाल जो होता है वह किन किन से मिलकर बना हुआ है ये बताया था, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था आहार नाल टोटल कितने चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, कितने भागों से मिलकर बना हुआ है, आठ भाग से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। आहार नाल के कितने भाग हैं, आठ। पहला मुख, दूसरा मुख गुहा, तीसरा ग्रसनी, चौथा ग्रसिका, पांचवा आमाशय, छठा छोटी आंत, बड़ी आंत और गुदा द्वार। यही बताया था मैंने, यही बताया था मैंने कि इन आठों के बारे में ही हमें पढ़ना है, इनके बारे में हमें डिटेल से पढ़ना है। फिर हमारी आहार नाल कंप्लीट हो जाएगी और फिर हम क्या पढ़ेंगे, फिर हम पढ़ेंगे सहायक ग्रंथियों के बारे में, ठीक है। तो हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर के अंदर मुख पढ़ लिया था, ठीक है। उसके बाद में हम लोगों ने मुख गुहा स्टार्ट किया था। मुख गुहा में मैंने आपको बताया था कि मुख कहाँ पर खुलता है, मैंने बताया था कि जो हमारा मुख होता है वो कहाँ पर खुलता है? हमारी मुख गुहा में। कहाँ पर? मुख गुहा में, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जिसे इंग्लिश में बोलते हैं बक्कल कैविटी या फिर ओरल कैविटी। ठीक है, मुख गुहा के अंदर तीन संरचनाएं उपस्थित होती है। पहली संरचना होती है दांत, दूसरी संरचना होती है जीभ, तीसरी संरचना होती है तालु। यही बताया था मैंने आपको। फिर हम लोगों ने स्टार्ट किया था कि दांत के बारे में पढ़ना, कि दांत क्या क्या होता है, दांत की दो परत होती है कौन कौन सी, और कितने प्रकार के दांत होते हैं, कितने बार दांत आते हैं जीवन में, द्विबार दंती व्यवस्था, गर्त दंती व्यवस्था, विषम दंती व्यवस्था, इनके बारे में हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा था। मतलब जो मुख गुहा के ये तीन टॉपिक है, इसमें से हम लोगों ने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया था। इसमें से हम लोगों ने दांत वाला टॉपिक क्या कर लिया था, कंप्लीट कर लिया था। आज हम लोग बात करेंगे कौन से टॉपिक की, जीभ की। तो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं जीभ के बारे में, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जीभ कैसी होती है? कैसी होती है? ठीक है, ये हमारी जीभ होती है, ठीक है। तो जीभ देखो आप, एक आप अपनी जीभ को देखो, बाहर निकालो, या फिर आप अपनी जीभ को जब देखोगे तो वो आपको कैसे दिखेगी, एक मांसल संरचना दिखेगी, एक मांस लाइक स्ट्रक्चर दिखेगी। तो जो हमारी जीभ होती है वो एक पेशी अंग है। जीभ के अंदर कोई भी हड्डी उपस्थित नहीं होती। जीभ जो होती है हमारा पेशी अंग है, मतलब किससे मिलकर बना होता है, पेशियों से। तो हमारी जो जीभ है किससे मिलकर बनी होती है, पेशी से। ये क्या है, हमारा पेशीय अंग है, ठीक है। मतलब इस इंग्लिश में बोलते हैं मस्कुलर ऑर्गन, ठीक है। इसमें कोई भी हड्डी उपस्थित नहीं होती है। पर एक चीज होती है कि ये जो जीभ है इसका जो पीछे वाला भाग है, ये तो हमारा आगे वाला जीभ का भाग है। जो हमारा जो जीभ हम आ करते हैं, जो आगे फर्स्ट वाला भाग होता है वो कौन सा भाग है, ये वाला, ठीक है। और जो जीभ का पीछे वाला भाग है, जो अंदर हमारी मुख गुहा के अंदर है पीछे की तरफ, वो जो क्या होता है, एक हड्डी से जुड़ा होता है। तो हमारी जीभ का पीछे वाला भाग किससे जुड़ा होता है, एक हड्डी से जुड़ा होता है। और उस हड्डी को क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हायोइड बोन, ठीक है। कौन सी बोन बोलते हैं, हायोइड बोन। तो अगर क्वेश्चन आता है, एमसीक्यूज क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि हमारी जीभ कौन सी हड्डी से जुड़ी हुई होती है, तो कौन सी हड्डी से जुड़ी होती है, हायोइड बोन से, ठीक है। या फिर हायोइड बोन किस कौन से अंग से जुड़ी हुई होती है, तो हायोइड बोन जो होती है हमारी जीभ से जुड़ी हुई होती है। और हमारी जीभ क्या है, हमारी जीभ है एक मस्कुलर ऑर्गन। क्या है, एक मस्कुलर ऑर्गन, क्लियर। फिर उसके बाद में आता है जीभ का कार्य।
देखो हमारे, आप जब अपने मुँह के मतलब जैसे जैसे मैं चीजें बता रही हूँ ना, तो आप अपने आप पर ही इसको एक्सपेरिमेंट करो। देखो हमारे मुँह के अंदर देखो, आप देखते हो एक लार जैसी संरचना होती है, जिसे आप थूक भी बोलते हो, ठीक है। गीला गीला सा होता है हमारा मुँह, कैसे क्यों होता है? क्योंकि हमारे मुख में क्या होता है, थूक होता है या फिर लार होती है, उसके कारण हमारा मुँह क्या होता है, गीला होता है, ठीक है। तो ये थूक या फिर जो लार है, ये लार क्या करती है, ये लार क्या करती है, भोजन को क्या कराती है, भोजन को मुलायम सॉफ्ट बनाती है। तो और सॉफ्ट कैसे मिलेगा, ये जो जीभ होती है, ये जीभ क्या करेगी, भोजन को किसमें मिला देगी, अच्छी तरह से लार में मिला देगी, ठीक है। ताकि क्या होगा, उसको, उसका जो हम पाचन कर रहे हैं, उसे जो छोटे अंगों में तोड़ रहे हैं, तो वो क्या हो जाएगा, प्रोसेस इजी हो जाएगा, ठीक है, उसको निगलने में आसानी होगी, ठीक है। तो जो हमारी जीभ होती है ये क्या करती है, हमारी लार को भोजन से मिलाने का कार्य करती है। साथ ही साथ में जीभ क्या कार्य करती है, बोलने में भी सहायक होती है। किसमें, बोलने में। क्लियर है? तो जीभ क्या करती है, लार को भोजन से मिलाने का कार्य करती है। दूसरा, बोलने में सहायक होती है, मतलब बोलने में सहायता प्रदान करती है, ठीक है। तो जीभ क्या है, जीभ कुछ नहीं है, एक मस्कुलर ऑर्गन है। एमसीक्यूज क्वेश्चन आएगा, एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जीभ क्या है, तो जीभ हमारा एक पेशीय अंग है, मस्कुलर ऑर्गन है, उसमें कोई भी हड्डी नहीं पाई जाती है। परंतु जो जीभ होता है उसका जो पिछला भाग होता है वह किससे जुड़ा होता है, कौन सी हड्डी से जुड़ा होता है, वह जुड़ा होता है हमारी हायोइड बोन से, ठीक है। फिर आता है कि जो फिर एक चीज और बताई थी कि जो जीभ होती है वह क्या कार्य करती है, बोलने में हेल्प करती है। किसमें हेल्प करती है, बोलने में, ठीक है। फिर आता है, देखो पहले थोड़ा सा पढ़ लेते हैं अपन। देखो किसके बारे में पढ़ रहे थे अपन, जीभ के बारे में, ठीक है। तो यह एक पेशी अंग है। आप अपनी जीभ को देखो, उसके अंदर आपको कोई हड्डी दिख रही है? नहीं दिख रही है, वो बिल्कुल मसल्स की बनी हुई संरचना है। तो वह क्या है, एक पेशीय अंग है। तो जो हमारा जीभ है, जो हमारी जीभ है वह क्या है, एक पेशीय अंग है। क्लियर है? हमारी जीभ क्या है, एक पेशीय अंग। फिर आता है बात, लार को भोजन से अच्छी तरह मिलाने का कार्य करती है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि जीभ का कार्य क्या है, तो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होगी कि लार को भोजन से अच्छी तरह मिलाने का कार्य करती है। यह हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी होगी, ठीक है। फिर सेकंड में अपन बोल सकते हैं कि ये बोलने में भी हेल्प करती है, ठीक है। ये दोनों ही क्या है, जीभ के कार्य। क्लियर है?
हम्म तो देखो, जीभ के दो भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? जीभ के दो भाग होते हैं। कौन कौन से? एक ये वाला भाग और ये ये वाला भाग। ठीक है, इस वाले भाग को हम बोलते हैं अग्र भाग। क्या बोलते हैं? अग्र भाग। क्लियर है? और इस वाले को हम बोलते हैं पश्च भाग। अब हम थोड़ी सी इसकी संरचना की बात कर लेते हैं। तो जीभ के दो भाग होते हैं, अग्र भाग और पश्च भाग। अब एक चीज आती है कि जीभ को हमने दो भागों में डिवाइड कैसे करा, जीभ को हमने दो भागों में विभाजित कैसे करा। तो ये जो आपको संरचना दिख रही है, इस संरचना को हम बोलते हैं सरकम टर्मिनलिस। क्या बोलते हैं? सरकम टर्मिनलिस। ये संरचना क्या है? इसको हम बोलते हैं सरकम टर्मिनलिस। तो जो हमारा सरकम टर्मिनलिस होता है, ये क्या करता है? जीभ को दो भागों में विभाजित कर देता है। एक होता है अग्रभाग और एक होता है पश्चिम भाग। जो अग्रभाग होता है वो कितना भाग होता है? दो तिहाई भाग। और जो पश्चिम भाग होता है वो कितना होता है? एक तिहाई भाग। क्लियर है? तो जीभ के कितने भाग होते हैं? दो भाग। और जीभ दो भागों में डिवाइड कैसे हुई? जीभ जो होती है वह दो भागों में विभाजित कैसे होती है? एक संरचना होती है, उस संरचना को हम बोलते हैं सरकम टर्मिनलिस। सरकम टर्मिनलिस क्या करती है? हमारी जीभ को दो भागों में विभाजित करती है। पहला भाग ये और ये दूसरा, और ये क्या हो गया हमारा सरकम टर्मिनलिस। ठीक है, तो सरकम टर्मिनलिस हमारी जीभ को दो भागों में विभाजित करती है, अग्रभाग और पश्चिम भाग। अग्रभाग दो तिहाई भाग होता है और पश्चिम भाग एक तिहाई भाग होता है। तो देखो यही यही लिखा है यहाँ पर, जीभ के दो भाग होते हैं, अग्रभाग दो तिहाई भाग होता है और पश्चिम भाग एक तिहाई भाग होता है। मतलब जो अग्रभाग होता है वो ज्यादा होता है। ठीक है, फिर आता है जीभ क्या, जीभ का मैंने एक कार्य बताया, देखो मैंने ये कार्य बताया जीभ का। ठीक है, तो एक चीज और होती है, जीभ क्या करती है? स्वाद का पता लगाती है। हम कोई भी खाना खाते हैं तो उसको हमें टेस्ट कैसे पता पड़ता है कि हमारा खाना कड़वा है, इसमें नमक कम है, इसमें मिर्ची ज़्यादा है, ये मीठा है, ये खट्टा है, ये कड़वा है, ये नमकीन है, ये हमें कैसे पता पड़ता है? कभी सोचा है आप लोगों ने कि हम जो भी खाना खा रहे हैं तो वो खाना मीठा क्यों लग रहा है हमें, खट्टा क्यों लग रहा है, कड़वा क्यों लग रहा है, नमकीन क्यों लग रहा है? तो वो इसलिए लग रहा है क्योंकि हमारी जो जीभ है, क्या है हमारी ये जो जीभ है, ये जो हमारी जीभ है इस पे क्या होती है, कुछ सूक्ष्म सी संरचनाएं होती है, ठीक है, या फिर सूक्ष्म कलिकाएं होती है। क्या होती है, सूक्ष्म कलिकाएं। उन कलिकाओं को हम बोलते हैं पेपलिया, ठीक है। और क्या होता है, सूक्ष्म, क्या होता है, टेस्ट बड, ठीक है, सूक्ष्म कलिका भी होती है। तो ये क्या करती है, टेस्ट का पता लगाती है। उसके बारे में हम आगे पढ़ते हैं, पर अभी आप इतना पढ़ याद रखो कि जीभ क्या है, एक मस्कुलर ऑर्गन है, पेशीय अंग है। डायरेक्ट एमसीक्यूज में क्वेश्चन बनते हैं कि जीभ क्या है, ठीक है। उसके बाद में जीभ के दो भाग होते हैं और ये दो भाग कैसे होते हैं, किसके कारण होते हैं, इस सरकम टर्मिनलिस के कारण होता है, ठीक है, क्लियर है। अब हम आगे बात करेंगे कि जीभ जो होती है वह स्वाद का पता कैसे लगाती है। देखो इधर देख लो एक बार, ठीक है, ये क्लियर है। ये पश्चिम भाग, ये अग्र अग्रभाग, ये सरकम टर्मिनलिस। तो देखो मैंने बताया कि जो जीभ का पश्चिम भाग होता है, ठीक है, आप अपनी जीभ को देखो, आ करके देखो, जो आपकी जीभ का अग्र भाग होता है ना, ये आगे वाला भाग, ये क्या होता है, स्वतंत्र होता है, इसको आप कहीं पर भी घुमा सकते हो, ठीक है। आप अपनी जीभ को उठाकर देखो कि कहीं पर भी वो गोल गोल भी घूम सकती है। क्यों? क्योंकि ये स्वतंत्र होता है, यह किसी से भी जुड़ा हुआ नहीं होता है। परंतु जो हमारी जीभ का पश्चिम भाग होता है, ये पश्चिम भाग, यह एक संरचना से जुड़ा होता है जिसे हम बोलते हैं फ्रेनुलम, ठीक है। इसी के कारण आप देखो, जब आप आ करोगे तो आपको मुंह के अंदर क्या दिखेगा, एक देखो ये ऐसी संरचना होगी, ऐसी संरचना है ऐसी, ठीक है। आपने जीभ ऊपर करी और देखो मैं दिखाती हूँ, हम्म, चलो मैं बना के बताती हूँ। देखो आप जब अपनी जीभ को ऊपर करेंगे, आ करेंगे, तो जीभ आपकी ऊपर होगी, तब आपको एक ऐसी संरचना दिखेगी जो कहाँ से जुड़ी हुई है, आपके नीचे मुख से जुड़ी हुई है। तो उस संरचना को हम बोलते हैं फ्रेनुलम। तो जीभ का पश्चिम भाग, जीभ का पश्चिम भाग फ्रेनुलम द्वारा मुख गुहा के आधार भाग से जुड़ा हुआ होता है। मतलब ये जो संरचना है इससे कहाँ पर जुड़ा हुआ होता है, हमारे मुख गुहा के कहाँ से जुड़ा होता है, आधार भाग से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, क्लियर है।
तो फ्रेनुलम क्या होता है? फ्रेनुलम एक संरचना है जिससे मुख जीभ जो होती है मुख गुहा से जुड़ी हुई होती है। कौन सा भाग होता है जीभ का? जीभ का पश्चिम भाग। तो याद रखना, जीभ का पश्चिम भाग फ्रेनुलम द्वारा, किसके द्वारा? जीभ का पश्चिम भाग फ्रेनुलम द्वारा मुख गुहा के पश्चिम भाग से जुड़ा हुआ होता है। ठीक है, क्वेश्चन आता है कि एमसीक्यूज बनता है डायरेक्ट कि जो हमारी जीभ है उसका पश्चिम भाग किसके द्वारा मुख गुहा के आधार भाग से जुड़ा हुआ होता है, तो डायरेक्ट क्या आंसर है? फ्रेनुलम। ठीक है, और इसका जीभ का अग्र भाग क्या होता है? स्वतंत्र होता है। क्या होता है? स्वतंत्र, स्वतंत्र। ठीक है, क्लियर है कि जीभ का अग्र भाग होता है स्वतंत्र और पश्चिम भाग फ्रेनुलम द्वारा जुड़ा हुआ होता है। फिर आती है, अभी अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि जो हमारी जीभ होती है, क्या होती है हमारी जीभ? तो जो हमारी जीभ होती है वो क्या करती है? टेस्ट का पता लगाती है, स्वाद का पता लगाती है। ठीक है, तो वो स्वाद का पता कैसे लगाती है कि हमारी जीभ के पास में ऐसा क्या होता है कि वह पता लगा लेती है कि हमारा खाना खट्टा है, कड़वा है, मीठा है, नमकीन है। कैसे? कभी सोचा है? तो देखो, हमारी जीभ के पास में क्या होता है, छोटी छोटी सी कलिकाएं होती है। क्या होती है? छोटी छोटी सी कलिकाएं होती है। उन कलिकाओं को हम बोलते हैं स्वाद कलिका। ठीक है, स्वाद कलिका। तो जो हमारी जीभ होती है उस पर स्वाद कलिका उपस्थित होती है। क्या होता है? हमारी जीभ पर स्वाद कलिकाएं उपस्थित होती है। यह स्वाद कलिका ही क्या करती है? स्वाद का लगाती है। मतलब हमारी जो जीभ है, ये जो जीभ है इस पर क्या है, ये छोटी छोटी सी क्या है, कलिकाएं उपस्थित हैं। क्या उपस्थित है? छोटी छोटी कलिकाएं। ये कलिकाएं क्या करती है? स्वाद का पता लगाती है। क्लियर है? क्लियर है आप सभी लोगों को कि जीभ स्वाद का पता कैसे लगाती है? इन कलिकाओं के द्वारा। देखो अब क्या होता है, जो हमारी स्वाद कलिकाएं हैं ना, वो कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की। तो हमारे मुंह के अंदर जब आप मीठा खाएंगे तो स्वाद कलिकाएं क्या करती है? चार तरह के भोजन का पता लगाती है। पहला मीठा भोजन का, दूसरा नमकीन, तीसरा खट्टा और चौथा और अंतिम कौन सा भोजन है? हमारा कड़वा। ठीक है, कोई भी चीज़ आप खाते हैं कड़वी तो क्या होता है, हमें कब पता पड़ता है? या फिर कोई भी आप मीठी चीज़ खाते हैं तो कौन सी स्वाद कलिकाएं हैं उनके द्वारा मीठे भोजन का पता पड़ता है। तो आप देख लीजिए स्वाद कलिकाएं कितने प्रकार की होती है, चार प्रकार की। मेनली मेन जिनके बारे में हम बात करेंगे चार प्रकार की होती हैं। तो स्वाद कलिकाएं कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की। ठीक है, और वो क्या करती है, देखो पहली क्या करती है, मीठा। पहली स्वाद कलिका की जब भी हम मीठा भोजन खाएंगे तो उसके बारे में बताएगी। ठीक है, दूसरी स्वाद कलिका नमकीन, नमकीन भोजन के बारे में बताएगी। तीसरी स्वाद कलिका खट्टा और चौथी और अंतिम कड़वा, कि जब हम कड़वा भोजन खाएंगे उसका पता लगाएगी। ठीक है, तो मेनली चार प्रकार की स्वाद कलिकाएं होती है। कौन कौन सी? मीठे भोजन का पता लगाने वाली, नमकीन का और खट्टे भोजन का पता लगाने वाली और कड़वे भोजन का पता लगाने वाली। ठीक है, तो और ये कहाँ पर उपस्थित होती है? उपस्थित तो ये हमारी जीभ पर ही होती है। तो देखो जो हमारी जीभ का ये अग्रभाग होता है ना, ये जो आगे वाला पोर्शन, इसका टिप, ये हमारी जो जीभ का ये टिप है, इस पर जो ये स्वाद कलिकाएं हैं ना, ये कौन से भोजन का पता लगाती है? मीठे भोजन का। कौन से भोजन का पता लगाती है? मीठे भोजन का पता लगाती है कि जो हमने भोजन खाया है वो मीठा है या नहीं है। ठीक है, देखो आप कोई भी चीज़ खाओगे ना, मीठी चीज़, तो आप जब उसको मुंह में लोगे तो आपको जो आपकी जीभ की स्टार्टिंग में ही टंग पर जो स्वाद कलिका है वह मीठे भोजन का पता लगाती है। ठीक है, फिर आता है नमकीन। तो नमकीन भोजन का पता लगाती है ये वाली स्वाद कलिकाएं। ठीक है, किसका? नमकीन भोजन का। क्लियर है? फिर आता है खट्टे भोजन का पता लगाना। तो खट्टे भोजन का पता लगाती है ये वाली स्वाद कलिकाएं। और अंत में बचता है कड़वा भोजन। तो कड़वा भोजन को या फिर कोई भी हम कड़वी चीज खाते हैं उसका पता हमें कब लगता है? उसका पता हमें लगता है यहाँ पर, यहाँ पर जो हमारी टी जीभ है, टंग है, उसका जो अंतिम भाग होता है वहां पर क्या होता है? कड़वे भोजन का, कड़वा भोजन का पता लगता है कि हमने कौन सा भोजन खाया है, कड़वा भोजन खाया है। क्लियर है कि तो हमें भोजन के, तो जीभ का मेन फंक्शन क्या है? स्वाद का पता लगाना। दूसरा फंक्शन है उसको लार के साथ मिलाना और तीसरा फंक्शन है उसका बोलने में सहायता प्रदान करना। क्लियर है आप सभी लोगों को?
तो स्वाद और जीभ स्वाद का पता कैसे लगाती है? उस पर छोटी छोटी कलिकाएँ होती हैं, उन कलिकाओं को हम बोलते हैं स्वाद कलिका। यह स्वाद कलिका ही क्या करती है? स्वाद का पता लगाती है। पहली मीठी, दूसरी होती है हमारा, तो पहला होता है मीठा, दूसरा होता है नमकीन, तीसरा खट्टा और चौथा कड़वा। ठीक है, मीठे का पता कहाँ लगेगा कि हमने मीठा भोजन खाया है? हमारे टंग के स्टार्टिंग पार्ट पे। ठीक है, फिर अगर हमें पूछ लिया कि कड़वा भोजन खाएँगे तो कहाँ पता लगेगा? टीप जीभ के इस वाले भाग पे। तो क्लियर है कि जीभ क्या है? एक पेशी अंग है, उसके दो भाग होते हैं, किसके कारण होते हैं? सर्कल टर्मिनलिस के कारण होते हैं और जीभ के कार्य। ठीक है, तो देखो बात करते हैं जीभ के बारे में। जीभ जीभ का पश्चिम भाग, जीभ का पश्चिम भाग फ्रेनुलम द्वारा मुख गुहा के आधार भाग से जुड़ा होता है। यही बताया मैंने, ये हमारे टंग है, ये सरकम टर्मिनलिस है और ये हमारा इसका पश्चिम भाग है। तो जो ये पश्चिम भाग है किसका? जीभ का। तो जीभ का पश्चिम भाग सरकम टर्म, सॉरी, जीभ का पश्चिम भाग फ्रेनुलम, ये है पश्चिम भाग। तो जीभ का पश्चिम भाग किसके द्वारा? जीभ का पश्चिम भाग हमारे फ्रेनुलम के द्वारा मुख गुहा के आधार भाग से जुड़ा हुआ होता है। ठीक है, ये पढ़ लिया हमने। फिर आता है जीभ की ऊपरी सतह पर छोटे-छोटे उभार उपस्थित होते हैं, इन्हें पेपलिया कहते हैं। जीभ की छोटी-छोटी सतह पर क्या होते हैं? उभार होते हैं। ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं? पेपलिया। तथा इनमें कुछ स्वाद कलिकाएँ भी उपस्थित होती हैं। जीभ ध्यान से पढ़ना या ध्यान से सुनो कि जीभ की सतह पर छोटे-छोटे उभार उपस्थित होते हैं। क्या उपस्थित होते हैं? छोटे-छोटे उभार। तो जीभ की सतह पर छोटे-छोटे उभार उपस्थित होते हैं। इन उभार को क्या बोलते हैं? पेपलिया। इन्हीं के अंदर कुछ स्वाद कलिकाएँ उपस्थित होती है। वो स्वाद कलिकाएँ क्या करती है? भोजन के स्वाद का पता लगाती है। ठीक है, क्लियर है कि हमें भोजन का स्वाद का पता कैसे लगता है कि हमारा भोजन कड़वा है, मीठा है, कैसा है। ठीक है, तो आगे बात करते हैं। वही है, मैंने बताया कि कड़वे भोजन का कैसे पता लगेगा, स्वाद कलिकाएँ वापस बता देती हूँ मैं थोड़ा सा। ये जीभ, ठीक है, इसमें पहला है मीठे भोजन का, दूसरा है नमकीन, तीसरा है खट्टा और चौथा है कड़वा। तो ये स्वाद कलिकाएँ, ठीक है, ये स्वाद कलिका बना दी मैंने।
ये जो भाग है ये किसका पता लगाता है? मीठे भोजन का। ये वाली स्वाद कलिका है, ये नमकीन, ये तीसरे नंबर की खट्टे भोजन का, ठीक है, और ये चौथा कड़वे भोजन का पता लगाती है। क्लियर है? चार प्रकार के भोजन का पता लगाती है स्वाद कलिकाएं, ठीक है। अब आता है कि मेनली हम बात करते हैं चार प्रकार की स्वाद कलिकाएं होती है, ठीक है। वो तो हम लोग बात कर रहे थे कि कौन सी स्वाद कलिका कौन से भोजन का पता लगा रही है और हमें टंग के ऊपर कहाँ पर कौन से भोजन का पता लग रहा है, ठीक है। तो मेनली जो अलग अलग प्रकार की स्वाद कलिकाएं होती है, कितने प्रकार की? अलग अलग प्रकार की, ठीक है। तो इनके टाइप्स को तो हमें अच्छे से नहीं पढ़ना, बस हमें इनके नाम याद रखने हैं कि कितने प्रकार की होती है। क्लियर है? तो चार प्रकार की होती है सरकम वैलेट। पहली क्या होती है? सरकम वैलेट। हम पढ़ रहे हैं स्वाद कलिकाओं के प्रकार कि कितने प्रकार की स्वाद कलिकाएं होती है, तो अलग-अलग प्रकार की स्वाद कलिकाएं होती है, ठीक है। ओवरऑल बात कर रहे हैं हम कि ओवरऑल स्वाद कलिकाएं कितने प्रकार की होती है, तो मेन चार प्रकार की सरकम वैलेट, दूसरा फॉलिएट। फॉलिएट जो होती है मनुष्य के अंदर एब्सेंट होती है, याद रखना, मनुष्य में अनुपस्थित। तो जो हमारी फॉलिएट स्वाद कलिकाएं होती है वो मनुष्य में उपस्थित होती है। तो मैं ओवरऑल स्वाद कलिकाएं बता रही हूँ कि ओवरऑल स्वाद कलिका कितने प्रकार की होती है, ठीक है। तो ओवरऑल स्वाद कलिकाएं मेनली हम चार प्रकार की बात करते हैं। पहला सरकमवैलेट, दूसरा फोलिएट। फोलिएट कहाँ पर उपस्थित होती है? मनुष्य के अंदर अनुपस्थित होती है, ठीक है। तो ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है? यह प्रेजेंट होती है डॉग में। कहाँ पर? डॉग में। देखो आप लोग देखते होंगे कि गर्मी के अंदर डॉग क्या करते हैं, अपनी जीभ को बाहर निकाल के बैठे रहते हैं, ठीक है। आप देखोगे कहीं पे भी डॉग बैठा है, अपनी जीभ बाहर निकाल के बैठा है, उस जीभ के ऊपर क्या है, हमारी कौन सी स्वाद कलिकाएं, हमारी फोलिएट स्वाद कलिकाएं। ये स्वाद कलिकाएं क्या करती है, वाष्पोत्सर्जन का कार्य करती है। वाष्पोत्सर्जन होगा तो हमें शरीर, हमारे शरीर में हमें क्या मिलेगी, ठंडक मिलेगी। अब हमारे अंदर तो क्या होता है कि पसीना निकल जाता है, तो उससे क्या होता है, वाष्पोत्सर्जन हो जाता है। पर आप देखोगे डॉग्स की स्किन जो होती है उसमें बहुत सारे बाल होते हैं, होते हैं, उसकी पूरी सरफेस पे बाल होते हैं, तो उसके कारण उसमें वाष्पोत्सर्जन नहीं हो पाता है। तो क्या होता है, उसकी जो जीभ होती है उसके ऊपर फोलिएट नाम की स्वाद कलिकाएं उपस्थित होती है। कैसी स्वाद कलिकाएं? फोलिएट। ये फोलिएट स्वाद कलिकाएं मनुष्य में अनुपस्थित होती है और कहाँ पर प्रेजेंट होती है? डॉग के अंदर प्रेजेंट होती है स्वाद कलिकाएं। कौन सी? फोलिएट। ये फोलिएट क्या करती है? क्या करती है? वाष्पोत्सर्जन करती है और उससे उसे कैसे ठंडा फील होता है। ठीक है, क्लियर है। फिर आता है तीसरा फिलीफॉर्म, फिलीफॉर्म और फंजीफॉर्म। तो आपको ओवरऑल याद रखना है कि चार प्रकार की स्वाद कलिकाएं होती है। कौन कौन सी? फिलीफॉर्म, फुलीफॉर्म, फोलिएट और सरकमवेलेट। ठीक है, तो कौन कौन सी होती है? सरकमवेलेट होती है, ठीक है, फुलीफॉर्म होती है और फंजीफॉर्म होती है, और कौन सी होती है जो कुत्तों के अंदर उपस्थित होती है? तो होती है फोलिएट। ठीक है, तो टोटल चार प्रकार की हमारी स्वाद कलिकाएं होती है, सरकमवेलेट, फोलिएट, फुसीफॉर्म और फंजीफॉर्म। ठीक है, क्लियर है आप लोगों को? मेनली इनके नाम ही याद रखने हैं, इनके बारे में डिटेल में नहीं पढ़ना है। ठीक है, बस अगर क्वेश्चन आएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा इनके नाम के बारे में होगा, इससे ज़्यादा बाहर नहीं जाएगा। मे बी ये डॉग वाली बात पूछ ली जा सकती है कि ये कलिकाएं कहाँ पर प्रेजेंट होती है, तो मैंने आपको बता दिया है कि ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है, कुत्तों के अंदर प्रेजेंट होती है। ठीक है, तो हम्म मैंने आपको बताया कि आहार नाल के मुख गुहा के बारे में बताया। हम्म मैं आपको बता रही थी कि मुख कहाँ पर घुलता है, मुख गुहा में। और मुख गुहा के कितने भाग होते हैं? मुख गुहा के होते हैं तीन भाग। ठीक है, मुख गुहा के होते हैं तीन भाग। तो उसका जो पहला भाग होता है उसे हम बोलते हैं दांत, दूसरा जीभ और तीसरा तालु। यही बताया था मैंने कि मुख गुहा के तीन भाग होते हैं, दांत, जीभ और तालु। क्लियर? अब हम लोगों ने दांत के बारे में प्रीवियस लेक्चर में कंप्लीटली पढ़ लिया था। ठीक है, फिर हम लोगों ने पढ़ लिया अभी जीभ के बारे में कि जीभ पे क्या क्या प्रेजेंट होता है, जीभ क्या करती है, जीभ कैसी संरचना होती है। ठीक है, अब हम पढ़ने जा रहे हैं इस तालु के बारे में। इसके बारे में, तालु जिसे इंग्लिश में हम बोलते हैं पैलेट। तो हम किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं? तालु के बारे में, जिसे हम बोलते हैं पैलेट। फिर इसको पढ़ने के बाद में हमारा जो क्या होते हैं, दो टॉपिक कंप्लीट हो जाएंगे आहार नाल के। फिर हम पढ़ेंगे ग्रसनी के बारे में। क्लियर? तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं और फिर इस तालु को खत्म करते हैं। हम्म तालु क्या होता है? तालु आप देखो कि अपनी देखो अपनी जीभ को ऊपर करो तो आपको क्या दिखती है? एक संरचना दिखती है। अपनी जीभ को अपने मुंह के ऊपर फेरो, ऊपर की तरफ। देखो ये जो माउथ है इसकी ये ऊपर की तरफ की जो संरचना दिख रही है ना आपको, ये जो संरचना दिख रही है ना, अपने जीभ को ऊपर वाले बकल कैविटी के वहां पर अड़ा के देखो तो वो जो आपको संरचना दिख रही है वह क्या है, हमारा तालू है। ठीक है, वह क्या है हमारा तालू। जब हम जीभ को ऊपर करके हमारे ये जो ऊपर वाले दांत है उसके पीछे अड़ाएंगे तो वो क्या है संरचना, तालू। और तालू जो होते हैं वह दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, कठोर तालू और नरम तालू। देखो आप जब अपनी जीभ को अपने मुंह के अंदर की तरफ, अंदर मुंह के क्या करते हैं, ऊपर वाले भाग पे अड़ाएंगे तो आपको एक टफ सी संरचना दिखेगी। ठीक है, उसे हम बोलते हैं कठोर तालू। पर जब आप अपनी जीभ को या अपनी मुंह के पीछे वाले भाग पर टच करेंगे तो आपको सॉफ्ट सी संरचना दिखेगी। तो जो कठोर संरचना है, हार्ड संरचना है, उसे हम बोलते हैं कठोर तालू, और जो पीछे सॉफ्ट संरचना है उसे हम बोलते हैं सॉफ्ट पैलेट बोलते हैं। ठीक है, नरम तालू बोलते हैं। तो तालू जो होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। कितने प्रकार के होते हैं तालू? तालू दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, कौन कौन से? पहला होता है कठोर तालू और दूसरा नरम तालू। ठीक है, तो ये जो संरचना है आपको ये पूरी क्या है आपके तालू। इस जीभ को जब आप ऊपर वाले पार्ट पर अड़ाएंगे तो आपको कठोर संरचना दिखाई देगी, वह होता है हमारा कठोर तालू। पर इस जीभ को जब आप यहाँ पीछे वाले भाग पर अड़ाएंगे तो आपको बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट फील होगा, वो क्या है हमारा नरम तालू। तो तालू दो प्रकार के होते हैं, कठोर तालू और दूसरा नरम तालू। क्लियर है? फिर आता है एक संरचना। डायग्राम के अंदर देखो, ये आगे वाला है हार्ड पैलेट, ये पीछे वाला है सॉफ्ट पैलेट, मतलब नरम तालू। ये क्या है हमारा नरम तालू और ये है हमारा कठोर तालू। क्लियर कि कठोर तालू और नरम तालू क्या है? I hope clear होगा। तो अब हम लोग बात करते हैं, एक स्ट्रक्चर दिख रही है आपको माउथ के अंदर, ये हमारा कठोर तालू हो गया, ये हमारा नरम तालू हो गया, ये संरचना दिख रही है ऐसी, ये संरचना क्या है? इस संरचना को बोलते हैं हम यूवला। क्या बोलते हैं? यूवला। ये क्या है? यूवला। देखो मैं बनाती हूँ, इधर देखो, ठीक है।
हम्म। देखो, ये है हमारा कठोर तालु, वन नंबर, ये है हमारा नरम तालु, और जो ये ऐसी वाली संरचना दिख रही है ये क्या है? युवला। इसको हम क्या बोलते हैं? युवला। अब ये संरचना हमारे मुख में क्यों उपस्थित है, युवला का क्या काम है? तो देखो हमारे क्या होता है नाक के अंदर, या फिर हम बोल सकते हैं इस युवला के पीछे क्या होता है, पीछे की तरफ आंतरिक नासा छिद्र उपस्थित होते हैं। क्या उपस्थित है? आंतरिक नासा छिद्र। तो जब भी हम खाना खाते हैं तो ये युवला क्या करता है, ऊपर की तरफ हो जाता है और इन नासा छिद्र को बंद कर देता है और खाना हमारे नाक में नहीं जाता है। ठीक है, क्लियर है कि खाना हमारे नाक में नहीं जाता है। कैसे नहीं जाता है? इस युवला के कारण। किसके कारण? ये थर्ड नंबर में बता रही हूँ, युवला। ठीक है, ये जो है इसको मान लो थर्ड नंबर युवला। तो सबसे पहले क्या है, तालु उपस्थित है। कौन कौन सी तालु? कठोर तालु और नरम तालु। ठीक है, ये कठोर तालु हो गया, ये नरम तालु हो गया। अब क्या होता है, एक जो ऐसी संरचना उपस्थित होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, युवला। ये युवला का क्या कार्य होता है? इस युवला का यह कार्य होता है कि जब भी हम क्या करते हैं, भोजन लेते हैं, तो ये क्या करता है, यहाँ पर जो नासा छिद्र है, आंतरिक नासा छिद्र, इन नासा छिद्र को बंद कर देता है। कौन बंद करता है इन नासा छिद्र को? हमारा युवला। इससे क्या होता है, जो हम खाना खाते हैं वह खाना हमारे नाक में नहीं जाता है। ठीक है, क्लियर है? तो और आप एक चीज और देखेंगे तो आपको सॉफ्ट पैलेट, हार्ड पैलेट और युवला क्लियर होगा। ठीक है, युवला क्यों प्रेजेंट है? युवला जो होता है, युवला के पीछे हमारे आंतरिक नासा छिद्र उपस्थित होते हैं। अगर हम भोजन करते हैं तो युवला क्या करता है, नासा छिद्र को बंद करने का कार्य करता है। ठीक है, और जब युवला बंद, नासा छिद्र को बंद कर देगा तो भोजन नासा छिद्र में नहीं जाएगा, नाक में नहीं जाएगा। अब एक संरचना, एक नाम और यहाँ पे लिखा हुआ है रुगे, इसका क्या कार्य है? देखो ये जो मैंने आपको तालू बनाया है, यहाँ पर खुरदरी सी संरचना है। आप अपनी जीभ को ऊपर फेर के देखिए, ऊपर जो तलवा है उसमें फेर के देखिए, ऐसी रफ सी संरचना दिखाई देगी आपको, ऐसी ऐसी टेढ़ी मेढ़ी टेढ़ी मेढ़ी संरचना होगी। ये क्या करती है, फूड को पकड़ने का कार्य करती है। ठीक है, अपने में तो इतना नहीं होता पर डॉगीज में बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, उनके अंदर क्या होता है, युवला ऐसे प्रेजेंट होता है, सॉरी युवला नहीं, क्या है ये, रेगे, बड़े बड़े रेगे उपस्थित होते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो भोजन को मुंह से पकड़ के खाते हैं। ठीक है, देखा है आप लोगों ने? तो उनके मुख में क्या प्रेजेंट होते हैं, हमारे रेगे प्रेजेंट होते हैं। अपने भी होते हैं पर अपने थोड़े अमाउंट में होते हैं। ठीक है, तो रेगे क्या करता है, भोजन को होल्ड करने का कार्य करता है, भोजन को पकड़ने में हेल्प करता है। क्लियर है? तो युवला क्या करता है, भोजन को पकड़ने का कार्य करता है, भोजन को होल्ड करने का कार्य करता है। कौन? ये युवला।
क्लियर? सॉरी, कौन करता है? रेगे। तो क्लियर है, तालु किसे बोलते हैं? दो ताली, कठोर तालु और नरम तालु। और युवला क्यों उपस्थित है? अगर युवला नहीं होगा तो क्या होगा? भोजन हमारे आंतरिक नासा छिद्र में चला जाएगा और वहां से हमें नाक में चला जाएगा, ठीक है। और हमें क्या जाती है? असलुंग आ जाती है। और रेगे भी पढ़ लिया, ठीक है। अगर युवला के बारे में क्वेश्चन आए तो भी आप क्लियर बता सकते हो और रुगे के बारे में आए तो भी आप बता सकते हो, ठीक है। तो अब हमारा जो इसका तीसरा टॉपिक था मुख गुहा का तालु, ये भी कंप्लीट होता है। तो देखो क्लियर है ये तीनों संरचनाएं आपको? I think कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो, तो देखो मैंने आपको बताया कि आहार नाल के आठ भाग होते हैं। पहला मुख पढ़ लिया हमने, हम लोगों ने क्या पढ़ लिया? मुख के बारे में पढ़ लिया। फिर हमने मुख गुहा के बारे में पढ़ लिया। अब हमें किसके बारे में पढ़ना है? ग्रसनी के बारे में। किसके बारे में? ग्रसनी के बारे में। तो जिन लोगों ने इस क्लास का फर्स्ट लेक्चर लिया था उसे याद होगा कि मैंने बताया था कि ग्रसनी के तीन भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं ग्रसनी के? तीन भाग, ठीक है। जिन्होंने फर्स्ट लेक्चर में पढ़ लिया था अच्छी बात है, बस मैंने उसमें इतना बताया था कि जो ग्रसनी होती है उसके अंदर हमें जब ग्रसनी पढ़ेंगे तो हम ग्रसनी के तीन भागों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मैंने उन तीन भागों के नाम बताए थे। अब मैं आपको बताती हूँ कि तीन भाग कौन कौन से हैं। पहला है नासाग्रसनी, नासाग्रसनी। दूसरा है मुखग्रसनी और, और ये क्या है अंतिम लैरिंगोग्रसनी। तो जो हमारी ग्रसनी होती है उसके तीन भाग होते हैं और कौन कौन से? नासाग्रसनी, मुखग्रसनी और लैरिंगोग्रसनी, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन डायरेक्टली बन सकते हैं कि ग्रसनी के कितने भाग होते हैं? नासाग्रसनी, मुखग्रसनी और लैरिंगोग्रसनी। नासा फेरिंग्स, ओसो, वो ओरोफेरिंग्स और लैरिंगोफेरिंग्स। क्लियर है? तो अब हम लोग बात करने वाले हैं ग्रसनी के बारे में, ठीक है। तो बात करते हैं, देखो ग्रसनी, ग्रसनी के कितने भाग होते हैं? ग्रसनी के तीन भाग होते हैं। अभी अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि ग्रसनी के कितने भाग हैं। ग्रसनी के टोटल तीन भाग हैं, ठीक है। तो ग्रसनी का पहला भाग क्या है? नासाग्रसनी। पहला भाग क्या है ग्रसनी का? नासाग्रसनी। क्लियर। दूसरा भाग है मुखग्रसनी और तीसरा भाग है लैरिंगोग्रसनी। अब मैं इसको आपको डायग्राम से समझाती हूँ, ठीक है।
देखो ये मैंने बना दिया, रेगिया बना दिया, ये बनाया यूवुला, ये बना दिए दो नासा छिद्र, ठीक है, और ये। ठीक है, ये नासा छिद्र है, यहाँ हमारी नेसल कैविटी आ जाएगी, ठीक है, ये हमारा मुख का भाग हो गया, ठीक है, क्लियर है, ये हमारे नासा छिद्र है। तो मैंने आपको बताया कि ये हमारा तालू, ये क्या है, हमारा तालू है, और ये है हमारा युवला। तो ये युवला क्या करता है, जब हम भोजन लेते हैं या फिर भोजन खाते हैं तब ये युवला इन नासा छिद्र को बंद कर देता है, ठीक है। तो ये जो नासा यहाँ पर, जहाँ पर नास, आंतरिक नासा छिद्र प्रेजेंट होते हैं, जहाँ पर आंतरिक नासा छिद्र उपस्थित होते हैं उस वाले भाग को हम बोलते हैं नासा ग्रसनी। क्या बोलते हैं? नासा, क्या बोलते हैं? नासा ग्रसनी। कहाँ पर? जहां पर नासाग्रसनी बोलते हैं। किसे बोलते हैं नासाग्रसनी? जहां पर हमारे आंतरिक नासा छिद्र उपस्थित होते हैं उसे हम बोलते हैं नासाग्रसनी। क्लियर है? जहां पर हमारे आंतरिक नासा छिद्र उपस्थित होते हैं, ठीक है। जहां से हमारा भोजन आता है उसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? ये युवला और इसके बाद वाले सरफेस को या फिर उस एरिया को हम क्या बोलते हैं? मुख ग्रसनी, ठीक है, मुख ग्रसनी। क्लियर है? इसको हम क्या बोलते हैं? मुख ग्रसनी। फिर आता है एक रह जाता है तीसरा लेरिंगोग्रसनी। तो लेरिंगोग्रसनी कहाँ होता है? देखो ये अभी तो युवला तक देखो, ये हमारा ये नासा छिद्र, ठीक है, ये हमारा युवला, ठीक है। अब क्या होता है, जहां से भोजन आता है उसे तो हम बोल देते हैं, क्या बोलते हैं? मुख ग्रसनी। अब हमें पढ़ना है लेरिंगोग्रसनी। ग्रसनी के तीन भाग थे, हमने नासाग्रसनी के बारे में पढ़ लिया, मुख ग्रसनी के बारे में पढ़ लिया, अब हमें पढ़ना है लेरिंगोग्रसनी के बारे में। तो देखो ये जो ग्रसनी है ये आगे जाकर क्या बनाती है, दो पाइप में डिवाइड हो जाती है, ठीक है। किसमें? दो पाइप में। एक पाइप को कहलाता है ग्रसिका, ग्रसिका इसोफेगस, ठीक है, और ये कहलाता है श्वास नली ट्रेकिया।
ठीक है, श्वास नली ट्रेकिया। तो क्या है कि ये जो हमारा ग्रसनी है आगे जाके दो नली में डिवाइड हो जाती है, पहला ग्रसिका और दूसरा ट्रेकिया। ठीक है, ग्रसिका के ऊपर जो ओपनिंग होती है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं गैलेट। ठीक है, तो ग्रसिका की ओपनिंग को हम बोलते हैं गैलेट। वहीं दूसरी तरफ जो ट्रेकिया है उसकी ओपनिंग को हम बोलते हैं ग्लोटिस। ठीक है, इसको हम बोलते हैं ग्लोटिस। तो पहले हम बात कर लेते हैं लेरिंगोग्रसनी की। तो ट्रेकिया के ऊपर का जो रीजन होता है, यह ट्रेकिया के ऊपर का जो रीजन है उसे हम बोलते हैं लेरिंगोग्रसनी। ठीक है, क्लियर है कि नासाग्रसनी कहाँ है? जहां पर हमारे आंतरिक नासा छिद्र उपस्थित है वह हमारी नासाग्रसनी। जहां से भोजन आता है, युवला के युवला वाला या फिर उसके बाद वाला रीजन क्या कहलाता है? मुखग्रसनी। और ट्रेकिया के ऊपर वाला जो भाग होता है वह कहलाता है हमारा ट्रेकिया या फिर ट्रेकिया या फिर वायु नली के ऊपर वाला भाग जो होता है वह कहलाता है हमारा, ये है हमारा लेरिंगोग्रसनी। ठीक है, अब जब हमारा ये ग्रसनी क्या करता है, दो नलियों में डिवाइड होता है, तो एक तो बनाता है श्वास नली और दूसरा बनाता है, ठीक है, श्वास नली हम बोल सकते हैं एयर पाइप भी होता है, और ग्रसिका हमारा होता है फ़ूड पाइप, फ़ूड पाइप। तो ऐसा पाइप जो जिसमें क्या जाएगा, भोजन जाएगा, और ऐसा पाइप जिसमें जाएगा क्या जाएगा, हवा जाएगी। तो ऐसा पाइप जिसमें हवा जाएगी उसे हम बोलते हैं ट्रेकिया। ठीक है, और ऐसा पाइप जिसके अंदर क्या जाएगा, भोजन, उसे हम बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं ग्रसिका या फिर फ़ूड पाइप। ठीक है, तो ग्रसिका की ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं, गैलेट। वैसे ही ट्रेकिया की ओपनिंग को हम बोलते हैं ग्लोटिस। क्लियर है यहाँ तक कि किसे हम ग्लोटिस बोलते हैं, किसे हम गैलेट बोलते हैं, और फ़ूड पाइप कौन सा है? फ़ूड पाइप की ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं, ग्रसिका नहीं, फ़ूड पाइप की ओपनिंग को हम बोलते हैं गैलेट। वहीं दूसरी तरफ ट्रेकिया की ओपनिंग को हम बोलते हैं ग्लोटिस। ठीक है, अब क्या होता है, ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनना। क्लियर है कि नासाग्रसनी कौन सी होती है, मुखग्रसनी कौन सी होती है और लेरिंगोग्रसनी कौन सी होती है। ठीक है, और ट्रेकिया क्या है, जिसके अंदर क्या जाती है, हवा जाती है, और यहाँ से हवा कहाँ जाती है, हमारे फेफड़ों में, और यहाँ से भोजन कहाँ जाएगा, हमारे आमाशय में, हमारे पेट में। तो देखो कि फ़ूड पाइप की ओपनिंग को हमने बोल दिया गैलेट, वैसे ही जो हमारी ट्रेकिया है उसकी जो ओपनिंग है उसको हमने बोल दिया ग्लोटिस। अब जो ग्लोटिस होता है उसके आगे पत्ती नुमा संरचना होती है। क्या होता है, पत्ती नुमा। तो ग्लोटिस के ऊपर एक पत्ती नुमा संरचना उपस्थित होती है। क्या होता है, ग्लोटिस के ऊपर एक पत्ती नुमा संरचना उपस्थित होती है, जो देखो मैंने येलो कलर से बनाई है, और इसे हम क्या बोलते हैं, इसी संरचना को हम बोलते हैं एपीग्लोटिस।
तो सबसे पहले तो आपको यह याद रखना है कि हम एपिग्लोटिस किसे बोलते हैं। तो ट्रेकिया के अंदर ग्लोटिस के ऊपर, सॉरी ट्रेकिया के अंदर, ट्रेकिया के अंदर ग्लोटिस के ऊपर एक पत्ती नुमा संरचना होती है। तो ट्रेकिया में ग्लोटिस के ऊपर एक पत्ती नुमा संरचना होती है, पत्ती नुमा संरचना होती है। इस संरचना को हम क्या बोलते हैं? एपिग्लोटिस। क्लियर है? क्लियर है? मैं वापस बताती हूँ। ट्रेकिया के अंदर, श्वास नली के अंदर क्या होता है? ग्लोटिस के ऊपर एक पत्ती नुमा संरचना उपस्थित होती है। इस संरचना को हम बोलते हैं एपिग्लोटिस। अब बात आती है कि यह संरचना क्यों उपस्थित है। हम लोगों को ये तो पता चल गया, क्वेश्चन आएगा एपिग्लोटिस क्या होता है। एपिग्ल-, एपिग्लोटिस क्या होता है? एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर होती है, ठीक है, और कहाँ पर प्रेजेंट होती है? ग्लोटिस के ऊपर प्रेजेंट होती है। और ग्लोटिस कहाँ पर होता है? हमारे ट्रेकिया के अंदर। क्लियर है यहाँ तक? अब आप लोगों के माइंड में क्वेश्चन आना चाहिए, डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं इन एक एक वर्ड के ऊपर, ठीक है, कि फूड पाइप की ओपनिंग को क्या बोलते हैं, ट्रेकिया की ओपनिंग को क्या बोलते हैं, एपिग्लोटिस किसको बोलते हैं, ठीक है, एपिग्लोटिस का कार्य क्या है। तो सुनो, हम लोगों ने पढ़ लिया कि एपिग्लोटिस क्या है। अब हमें पढ़ना है एपिग्लोटिस के कार्य, कि जो एपिग्लोटिस है उसका कार्य क्या है, एपिग्लोटिस पत्ती नुमा संरचना क्यों उपस्थित है। तो क्या होता है, आप लोगों को पता है हम क्या करते हैं, नाक से सांस लेते हैं और मुंह से खाना खाते हैं, ठीक है, कभी-कभी मुंह से भी सांस ले लेते हैं, ठीक है। तो जनरली तो क्या होता है, ओवरऑल मेनली हम नाक से सांस लेते हैं और मुंह से खाना खाते हैं। यही होता है कि नाक से हम लोगों ने सांस ली और मुंह से हमने क्या खाया, खाना खाया, ठीक है। अब क्या होता है, जब हम खाना खाते हैं तो मान लो जब हमने खाना खाया, खाना यहाँ पर आएगा मुख गुहा से, यहाँ से होते हुए खाना इस हवा वाले पाइप में भी जा सकता है। अगर हवा वाले पाइप में चला गया तो बहुत दिक्कत आ जाएगी, है ना। दिक्कत कैसे आएगी, आप देखो कि कोई समुद्र में डूब जाता है तो क्या होता है, उसके फेफड़ों में पानी भर जाता है। तो फेफड़ों के अंदर जब पानी चला जाता है तभी तो इतनी प्रॉब्लम हो जाती है। अगर फेफड़ों के अंदर खाना चला जाएगा तो कितनी प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो क्या होता है, भोजन को तथा जल को फेफड़ों में जाने से रोकने के लिए क्या होती है, एपिग्लोटिस होती है। तो देखो, जब भी हम भोजन खाते हैं और भोजन कहाँ पर आता है, ग्रसिका में आता है, तो जैसे ही ग्रसिका को पता है कि भोजन आ गया, अब ग्रसिका क्या करती है, इस एपिग्लोटिस से इस ग्लोटिस को बंद कर देती है।
एपिग्लोटिस से ग्लोटिस को बंद कर देती है, जिससे सारा भोजन कहाँ चला जाता है? भोजन वाले पाइप में। अब ये पूरा बंद हो गया है तो यहाँ पर कोई भी भोजन नहीं होगा, और भोजन मतलब ये बंद हो गया तो कोई भी भोजन यहाँ पर नहीं जाएगा, और भोजन कहाँ पर जाएगा? सीधा हमारे फूड पाइप के अंदर ही जाएगा। क्लियर है? समझ में आ रहा है कि एपिग्लोटिस क्या कर रही है? कि भाई जब भी भोजन आता है तो एपिग्लोटिस को क्या करना है कि जब भी भोजन आएगा तो उसे क्या करना है, ग्लोटिस को बंद करना है ताकि जो भोजन है वह हमारे ट्रेकिया में ना जाए। भोजन कहाँ ना जाए? भोजन हमारे ट्रेकिया के अंदर ना जाए, इसलिए क्या करते हैं, एपिग्लोटिस लेते हैं या फिर एपिग्लोटिस प्रेजेंट होता है। एपिग्लोटिस क्या करता है, इस ट्रेकिया को बंद कर देता है जब भी भोजन आता है। और जब हम जब हम सांस लेते हैं नॉर्मली, जब हम भोजन नहीं करते हैं तब ये ग्लोटिस खुल जाता है। क्या हो जाता है? तब ये ग्लोटिस खुल जाता है। क्लियर है? तो हवा तो जाती रहती है इसके अंदर। तो इसीलिए हमें हमारे घर वाले बोलते हैं कि जब भी आप खाना खा रहे हो, पानी पी रहे हो, आपको बातें नहीं करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जब आप खाना खाते समय बोलोगे तो क्या होगा, हवा भी अंदर जाएगी। अब वो हवा अंदर जाएगी तो क्या होगा, ज़्यादा हवा अंदर जाएगी, ठीक है, और ग्लोटिस जो होता है टाइम पे बंद नहीं हो पाएगा। अब जब ग्लोटिस सॉरी एपिग्लोटिस ग्लोटिस को टाइम पे बंद नहीं कर पाएगा, जब ये बंद नहीं होगा तो ये भोजन यहाँ पर चला जाएगा और उससे हमें क्या आ जाती है, असलूंग आ जाती है, ठीक है। इसीलिए ये भी बोलते हैं कि पानी को ऊपर आकर के नहीं पीना चाहिए ज़्यादा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो होता है ये बंद नहीं हो पाता है और भोजन कहाँ, सॉरी जो जल होता है वो हमारे फेफड़ों में चला जाता है, ठीक है, हमें असलूंग आ जाती है। तो ये रीज़न होता है। और ये होते हैं हमारी ग्रसनी। तो मैंने ग्रसनी में आपको बताया कि ग्रसनी के कितने भाग होते हैं। ग्रसनी के तीन भाग होते हैं, नासा ग्रसनी, मुख ग्रसनी और लैरिंगो ग्रसनी। क्लियर? फिर मैंने आपको बताया कि हमारा जो आंतरिक नासा छिद्र वाला भाग होता है तो उसके वो वाला भाग क्या किसके अंदर आता है, नासा ग्रसनी के अंदर आता है। हमारे जो युवला है वो वाला रीजन और उसके बाद का रीजन कहाँ आता है, हमारे मुख ग्रसनी में। फिर आता है लैरिंगोग्रसनी। तो ट्रेकिया के जो ऊपर वाला रीजन होता है उसे हम बोलते हैं लैरिंगोग्रसनी, ठीक है। तो जो फेरिंग्स है वह दो पाइप में डिवाइड होती है, एक तो हवा का और एक भोजन का। भोजन के पाइप को हम बोलते हैं ग्रसिका या फिर फूड पाइप, ठीक है, और जो हवा का पाइप होता है उसे हम बोलते हैं ट्रेकिया, ठीक है। इन दोनों की ओपनिंग होती है। ग्रसिका की ओपनिंग को हम बोलते हैं गैलेट और वहीं दूसरी तरफ ट्रेकिया की ओपनिंग को ग्लोटिस, ठीक है। ग्लोटिस के ऊपर एक पत्तीनुमा संरचना उपस्थित होती है, उस संरचना को हम बोलते हैं एपिग्लोटिस। और वो एपिग्लोटिस क्या करती है, जब भी हम भोजन लेते हैं या फिर भोजन खाते हैं हमारे ट्रेकिया को बंद कर देती है ताकि भोजन हमारे हमारे ट्रेकिया के अंदर ना जाए और क्या हो, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। तो ये ग्लोटिस वर्ड भी क्लियर होगा, गैलेट भी क्लियर होगा। गैलेट क्या होता है? जो फ़ूड पाइप की ओपनिंग होती है उसे हम गैलेट बोलते हैं। ग्लोटिस क्या होता है? ट्रेकिया की ओपनिंग को हम बोलते हैं ग्लोटिस, ठीक है। डायरेक्ट सारे के सारे एमसीक्यूज क्वेश्चन बनेंगे इससे। एपिग्लोटिस और वायु नली या फिर ट्रेकिया, क्लियर है ये सब? तो देखो हम्म इस डायग्राम के अंदर देखते हैं हम। देखो ये जो रीजन है ये क्या है, ये वाला रीजन ये है हमारा नासाग्रसनी। क्या है? नासा ग्रसनी। और फिर आता है ये जो रीजन है, ये जो हमारा मुख का यहाँ का भाग है, ये हमारा मुख ग्रसनी। क्या है? मुख ग्रसनी। फिर आता है ये वाला जो रीजन है, यहाँ से देखो हमारा ट्रेकिया जा रहा है, हमारा फ़ूड पाइप। ये वाला जो रीजन है हमारा लेरिंगो, लेरिंगो ग्रसनी। क्लियर है कि ये वाला जो रीजन है हमारा नासाग्रसनी, ये वाला जो रीजन है मुख ग्रसनी, और ये अंतिम वाला रीजन जो है ये वाला ट्रेकिया के ऊपर वाला, वो क्या है? लेरिंगोग्रसनी। मैंने बताया दो पाइप में डिवाइड होते हैं, ये हमारा फ़ूड पाइप हो गया और ये हमारा एयर वाला पाइप हो गया। क्लियर है? और यहाँ पर हमारा ग्लोटिस और एपिग्लोटिस उपस्थित होगा। जो फ़ूड पाइप होता है उसको हम क्या बोलते हैं? ग्रसिका। क्लियर है? ग्रसिका कुछ नहीं है, एक पाइप है जो भोजन को कहाँ पर ग्रसनी से आमाशय तक ले जाने का कार्य करती है। ग्रसिका के अंदर, किसके अंदर? ग्रसिका के अंदर। ग्रसिका के अंदर पाचन नहीं होता, पाचन नहीं होता। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कोई भी एंजाइम्स वगैरह कुछ भी उपस्थित नहीं होते। वह सिर्फ़ भोजन को ट्रांसपोर्ट करता है, कहाँ से? हमारी ग्रसनी से हमारे आमाशय तक भोजन को ले जाने का कार्य करता है। उसके अलावा कोई काम नहीं है। इसके अंदर पाचन नहीं होता है। क्वेश्चन बनता है डायरेक्टली एमसीक्यूज के अंदर, ठीक है? तो याद रखना ग्रसिका के अंदर पाचन नहीं होता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कोई भी एंजाइम उपस्थित नहीं होता है। क्लियर है? इसके अंदर पाचन नहीं होता है। याद रखना डायरेक्ट एमसीक्यूज बनते हैं डायरेक्ट कि एपिग्लोटिस क्या होता है, ग्लोटिस क्या होता है, एपिग्लोटिस क्यों प्रेजेंट होता है डायरेक्ट, ठीक है। तो हम लोगों ने बात करी, देखो क्या क्या बात कर ली हम लोगों ने, बात करी मुख की, फिर हम लोगों ने बात करी मुख गुहा की, ठीक है। मुख गुहा में हमने इसके तीन भाग की बात करी, दांत, जीभ और तालु। फिर हमने पढ़ा ग्रसनी, और फिर हमने पढ़ा ग्रसिका। यही पढ़ा। ग्रसिका के अंदर क्या बताया मैंने कि ग्रसिका क्या है? कुछ नहीं है, फ़ूड को ट्रांसपोर्ट करने का कार्य करती है और वहां पर भोजन का या फिर किसी भी फ़ूड का क्या होता है, डाइजेशन नहीं होता है। क्यों? क्योंकि वहां पर कोई भी एंजाइम नहीं उपस्थित होता है। अब इन चारों में जाने के बाद भोजन कहाँ जाएगा? हमारे आमाशय में। ठीक है, तो अब हमें क्या पढ़ना है? आमाशय। ठीक है, तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे आमाशय। ठीक है, इसके चार भाग तो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे आमाशय, जो हमारा स्टमक होता है उसके बारे में पढ़ेंगे कि उसमें कौन-कौन से एंजाइम उपस्थित होते हैं, उसकी संरचना कैसी होती है। ठीक है, तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you.